दोस्तों CSC VLE help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको Union Bank shishu mudra loan के ई साइनिंग के बारे में। तो जैसा कि आप सबको पता है कि यूनियन बैंक से अगर आप शिशु मुद्रा लोन लेते हैं तो लोन अप्रूवल के बाद आपको डिसबर्समेंट से पहले एक ई साइनिंग करना पड़ता है, ठीक है, या इनिशिएट ई साइनिंग करना पड़ता है। तो ये हम जानेंगे कि ई साइनिंग को हम कैसे कंप्लीट करेंगे ताकि लोन का जो अमाउंट है वो डायरेक्टली आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाए, चला है पैसा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले हम जान लेते हैं जब ये लोन डिसबर्स होता है, जब लोन सैंक्शन हो जाता है, जब अप्रूवल मिल जाता है आपके लोन का, तो कुछ इस तरह से पेज आपको देखने को मिल जाता है। जब आप लोन अप्लाई करेंगे, अगर आपका सब ठीक ठाक रहा, बैंक लोन देने को एग्री हो गया, तो कुछ इस तरह से यहाँ पे दिख जाएगा आपको। एलिजिबल लोन अमाउंट यहाँ पे दिखेगा आपको, ईएमआई अमाउंट कितना कटेगा हर महीना वो दिखेगा आपको, टेन ईयर कितने, कितनी, कितनी ईएमआई देनी है आपको वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगी। तो अगर आप अग्री हैं, आप लोन लेना चाहते हैं तो आप एक्सेप्ट, एक्सेप्ट ऑफर पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं लेना चाहते हैं रिजेक्ट ऑफर पे क्लिक करके यहाँ से निकल जाएंगे, ठीक। तो यहाँ पे हम एक्सेप्ट ऑफर पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे ये ई साइनिंग डॉक्यूमेंट की पूरी लिस्ट आ गई आपको, सैंक्शन लेटर वगैरह सारा कुछ है। अब क्या है कि ई साइनिंग करने के लिए यहाँ पर रेड कलर का जो बटन दिख रहा है ना, इनिशिएट ई-साइनिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इनिशिएट ई साइनिंग पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पे कुछ इस तरह से मैसेज बॉक्स आ जाएगा और आपके मोबाइल पे एक ई साइनिंग का लिंक चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, link for e signing sent on your registered mobile number, kindly complete e sign process and return to this page and click submit button. तो क्या करना है आपको, मोबाइल के मैसेज बॉक्स में जाना है और वहाँ से जाके ई साइनिंग के प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है लिंक पर क्लिक करके, और वापस से इस पेज पे आना है, इसे स्क्रॉल करके नीचे जाना है और यहाँ पे एक सबमिट का बटन दिखेगा आपको, उस पर आपको क्लिक करना है। तो सबसे पहले कहाँ जाएंगे हम, मोबाइल पे। तो मोबाइल पे इस तरह से आपको लिंक मिल जाएगा, ये है ई साइनिंग का लिंक। आपको इस लिंक पे डायरेक्टली क्लिक करना है। मोबाइल के मैसेज बॉक्स में जो मैसेज आया हुआ है उसमें जो लिंक है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे कुछ इस तरह से ओटीपी वेरिफिकेशन का पेज आपके सामने आ जाएगा। आपको सबसे पहले यहाँ पे एक कैप्चा जो है वो डाल देनी है, फिर गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। मोबाइल पे एक ओटीपी जनरेट हो जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर ये थोड़ा सा टाइम लेगा और लेने के बाद एक एग्रीमेंट वाला पेज यहाँ पे प्रीव्यू ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस एग्रीमेंट को पूरा पढ़ना है। अगर पढ़ना नहीं है तो ये जो स्क्रॉल वाला बटन है इसे स्क्रॉल करते हुए आपको एकदम नीचे तक चले आना है। अगर आप नीचे तक नहीं आएंगे तो आपको यहाँ पे एग्री, अग्री वाला बटन नहीं दिखेगा। ये बगल में एक एग्री वाला बटन है वो नहीं दिखेगा आपको। थोड़ा सा भी ये यहाँ पे बाकी रह जाएगा तो आपको एग्री वाला बटन नहीं दिखेगा। तो इसे स्क्रॉल करके एकदम यहाँ पे एरो तक टच करा देना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे I agree वाला बटन आ गया। अब इस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे ई स्टैम्प डिटेल्स वाले पेज पे चले आएंगे और यहाँ पे proceed, proceed with e stamp पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे स्टाम्प ड्यूटी चार्ज दो सौ रुपये दिख रहा है आपको, तो सिंपल इस पर क्लिक कर देते हैं प्रोसीड विथ ई स्टैम्प। ठीक है, अब ये ई स्टैम्प जो है वापस से ऐसे दिख रहा है हमको प्रीव्यू मोड में, उसे भी क्या करना है, स्क्रॉल करते हुए एकदम नीचे की तरफ चले आना है। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पे नीचे एक क्लोज का बटन दिखेगा, वहाँ से इसे क्लोज करना है। ठीक है, स्क्रॉल करके नीचे तक आना है, क्लोज का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको इसे क्लोज करना है। ठीक है, उसके बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा, ये प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद आपको यहाँ पे एक पेज दिखने को मिल जाएगा, e consent, e signing consent form. ठीक है, इस कंसेंट फॉर्म पे क्या करना है कि आपको अग्री बटन पे इस ये जो चेक बॉक्स है इस पे सबसे पहले क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। डॉक्यूमेंट साइनिंग मेथड, किस मेथड से आप ये जो डॉक्यूमेंट है उसे डिजिटली साइन करना चाहते हैं। पहला है ओटीपी बेस्ड, दूसरा है बायोमेट्रिक बेस्ड और तीसरा है ई टोकन बेस्ड। तो सबसे आसान कौन सा है, तो ओटीपी बेस्ड। हम ओटीपी बेस्ड पे ओटीपी बेस्ड को सेलेक्ट करेंगे। अब क्या करना है, ई साइनिंग का पेज ओपन हो गया, यहाँ पे आधार नंबर डालना है, फिर आधार पे एक ओटीपी जनरेट हो जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे बैठाना है, फिर यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही थोड़ा सा प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद ये सक्सेस का पेज दिखा देगा कि ई साइनिंग कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपको कहाँ जाना है, इस तरह से पेज आपके सामने आ जाएगा। अब ये जो आपने अग्रीमेंट साइनिंग करा, ई साइनिंग किया हुआ है, उसे आप यहाँ से डाउनलोड करके रख सकते हैं अपने पास। और ये कंप्लीट हो जाने के बाद आपका ई साइनिंग का प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है कि वापस से उसी पेज पे चले जाना है जहाँ से आपने ई साइनिंग इनिशिएट किया था। अब इसे स्क्रॉल करके थोड़ा सा अगर आप नीचे चले आएंगे तो यहाँ पर सबमिट का एक बटन दिखेगा। उस सबमिट के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा कि inspection will be conducted by bank, limit will be available after two working days. ये मैसेज आएगा, लेकिन जैसे ये मैसेज आएगा ना, इंस्टेंट एक से दो मिनट के अंदर, मैक्सिमम पाँच मिनट के अंदर आपके अकाउंट में ये जो पैसा है वो पूरा क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देख पा रहे हैं आप कि अकाउंट नंबर, कौन से अकाउंट में पैसा क्रेडिट हुआ है और कितना पैसा क्रेडिट हुआ है, कितना चार्ज कटा है, टोटल अमाउंट कितना क्रेडिट हुआ है। तो यहाँ पर अड़तालीस हज़ार छः सौ सेवेंटी नाइन यानी उन्नासी रुपये, अड़तालीस हज़ार छः सौ उन्नासी रुपये अकाउंट में क्रेडिट हुआ है। ठीक है, तो इसी प्रकार आप ई साइनिंग कर सकते हैं और आपका जो भी सैंक्शन अमाउंट है शिशु मुद्रा लोन के लिए वो डायरेक्टली यहाँ पर कंप्लीट करते ही आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। दोस्तों ये रहा एक छोटा सा वीडियो जहाँ पे मैंने बताया कि पेंडिंग पड़े हुए ई साइनिंग को आप कैसे कंप्लीट करेंगे। तो अगर फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूँगा उसका आंसर करने के लिए। तो हैव अ नाइस डे, जय हिंद, जय भारत।